Hello friends, welcome to back my YouTube channel Row To Success में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bihar public service commission recruitment 2022 के ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में और इसके फुल नोटिफिकेशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स, आपका यहाँ पर bpsc की तरफ से हेडमास्टर के लिए आपका यहाँ पर रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है आपके यहाँ पर ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों, किस तरह से आप इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप भी bpsc head master form के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके आपका जो भी एप्लीकेशन है आप उसे फिलअप कर पाएंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इंपॉर्टेंट नोट्स में जो भी आपका यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट आपको दिया गया है वो आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो एडवर्टाइजमेंट है 4 मार्च 2022 को रिलीज किया गया है, जिसमें जो आपका यहाँ पर पोस्ट रखा गया है हेड मास्टर के लिए रखा गया है। इसमें जो लगभग आपका यहाँ पर पोस्ट रखा गया है वो आपका यहाँ पर 6421 पोस्ट आपका इन्वाइट किया गया है। तो आपको किस तरह से इस एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करना होगा, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो है अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपका यहाँ पर लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसकी डिटेल आप देख सकते हैं। अब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है bpsc का ऑनलाइन एप्लीकेशन, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ वेबसाइट से रिलेटेड जो भी आपका यहाँ पर ब्राउजर है उसे आप चेकआउट कर ले। ओके करने के बाद आपको कुछ इस तरह का डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं welcome to the BPSC online application portal. तो दोस्तों, यहाँ पर आपको लॉगिन वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर आपने पहले से ही आवेदन कर रखा है तो जो भी आपका यूज़र नेम और आपका पासवर्ड है आपको फिलअप करने के बाद लॉगिन करना होगा। अदरवाइज आपको यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो आपको यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी आपका पोस्ट है और आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन की जो डेट है, स्टार्ट डेट आप देख सकते हैं, और इसके एप्लीकेशन की जो लास्ट डेट रहेगी आपके यहाँ पर 28 मार्च 2022 रहेगी, जो कि यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप इसके इंस्ट्रक्शन को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर पीडीएफ फाइल मिल जाता है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब आपको अप्लाई में मिल जाता है अप्लाई ऑनलाइन, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा, जिसमें जो भी आपका यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर है आपको चेकआउट करना है। उसके बाद आपका जो भी नेम है एग्जामिनेशन का आप उसे रीड आउट कर सकते हैं। अब आपको कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर फिलअप करनी होगी। तो सबसे पहले जो भी आपका यहाँ पर फर्स्ट नेम है आपको यहाँ पर केयरफुली फिलअप करना है अपने टेंथ के मार्कशीट के अकॉर्डिंग। उसके बाद अपना मिडिल नेम आपको देना है और उसके बाद अपना लास्ट नेम आपको देना होगा। यहाँ पर आपसे कहा गया कि जो भी आपका नेम है उसमें आपको मिस्टर मिसेज इन वर्ड का आपको यूज नहीं करना है। उसके बाद अपना फादर नेम आपको मेंशन करना है और उसके बाद दोस्तों अगर आप मैरिड कैंडिडेट हैं तो जो भी आपका यहाँ पर हस्बैंड नेम है वो आपको देना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपसे कहा गया कि जो भी आपका मदर नेम है वो मदर नेम आपको देना है और आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आपको देना होगा। उसके बाद अपना मैरिटल स्टेटस आपको सिलेक्ट करना है, आप मैरिड है या फिर अनमेरिड है तो आपको सिलेक्ट करना होगा।
उसके बाद फ्रेंड्स आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, आप मेल है या फीमेल है। Then आपका जो भी आधार नंबर है वो आधार नंबर आपको देना होगा। अगर आपके पास है तो आप दे सकते हैं, अदरवाइज आप इसे बिलंग छोड़ देंगे। उसके बाद आपका जो सिटीजन है वो सिटीजन आपका इंडिया ऑटोमेटिक येस पर सेलेक्ट रहेगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी परमानेंट जो आपका रेजिडेंट है, अगर आप बिहार के स्टेट से आते हैं तो आपको येस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपसे कहा गया कि क्या आप यहाँ पर रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, अगर आप करते हैं तो आपको येस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपसे कहा गया कि फ्रेंड्स आपका जो भी कोड है वो कैटेगरी कोड आपको सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि आपका जो भी कैटेगरी है आप उसे चूज़ करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे आना है। उसके बाद आपको रेड लाइन में कुछ नोट दिया गया है, आपको अच्छे से रीड आउट करना है। उसके बाद आपसे कहा गया कि फ्रेंड्स अगर आप फ्रीडम फाइटर के ग्रैंड सन या फिर आप ग्रैंड डॉटर है तो आपको येस करना है, अदरवाइज आपको नो पर ही रहने देना है। उसके बाद आपसे कहा गया कि फ्रेंड्स अगर आप बेंचमार्क डिसेबिलिटी पर्सन है तो आपको येस करना है, अगर आप येस करते हैं तो जो भी आपका यहाँ पर डिसेबिलिटी होगा वो आपको देना होगा। उसके बाद आपसे कहा गया है कि आप बिहार के फीमेल कैंडिडेट है, एस सी एस टी से आते हैं और अपना पेमेंट आप देना चाहते हैं तो आप येस कीजिए, अदरवाइज आप नो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पर जो भी एड्रेस है वो कोरेस्पॉन्डेंस एड्रेस आपको देना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो भी एड्रेस है वो कंप्लीट एड्रेस आपको देना होगा। देना आपका जो भी स्टेट है वो स्टेट आपको देना होगा, जो भी आपका स्टेट है। उसके बाद अपना डिस्ट्रिक्ट आपको देना है और आपका जो भी पिन कोड है वो पिन कोड आपको एंटर करना होगा। उसके बाद आता है आपका परमानेंट एड्रेस। तो अगर आपका कोरस्पॉन्डेंस और परमानेंट एड्रेस सेम है आपको सेम एज की एंट्री करनी होगी। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे आना है। आने के बाद आपसे कहा गया है कि क्या आपके पास एसेंशियल क्वालिफिकेशन है, अगर है तो आपको इस पर ही रहने देना है। अब आपका जो भी मोबाइल एंड ईमेल आईडी है उसका आपको वेरिफिकेशन करना होगा। तो दोस्तों जो भी आपका यहाँ पर ईमेल आईडी है वो आपको फिलअप करना है। उसके बाद आपको गेट ईमेल कोड पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके ईमेल आईडी पर आपको एक कोड प्राप्त होगा, उस कोड को आपको वेरीफाई करना होगा। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है और आपको गेट मोबाइल ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद अपने मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी प्राप्त होगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिलअप करना है और केयरफुली फिलअप करने के बाद आप उसे वेरीफाई करेंगे। वेरीफाई करने के बाद आप इस कैप्चा को एंटर करेंगे, देन आपको सबमिट रजिस्ट्रेशन फॉर्म पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपकी सारी डिटेल आपको अच्छे से चेकआउट करने के बाद इसे आपको एक्सेप्ट करना होगा, तो आपको यहाँ पर येस पर क्लिक करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन है आपका यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन नंबर एंड आपका जो भी यूज़र नेम और आपका पासवर्ड है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर लॉगिन वाला सेशन पर आ जाना है। आने के बाद जो भी आपका यूज़र नेम एंड आपका पासवर्ड आपको मिला है आपको फिलअप करना है। उसके बाद आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आप लॉगिन करके आ जाओगे तो इस तरह का आपको डैशबोर्ड देखने को मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पर नीचे आना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मिल जाता है अपडेट योर रजिस्ट्रेशन इन्फॉर्मेशन, आप इस पर क्लिक करेंगे और आपका जो भी रजिस्ट्रेशन इन्फॉर्मेशन है आप इसे अपडेट करेंगे।
दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जो भी आपका रजिस्ट्रेशन डिटेल है आपको अच्छे से रीड आउट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन डिटेल। अगर आप कोई भी मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अब उसके बाद फ्रेंड्स अपना पेमेंट आपको करना होगा, तो उसके बाद ही अपने एप्लीकेशन को आप सबमिट कर पाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले अपना जो भी पेमेंट है आपको कंफर्म करना होगा। उसके बाद आपका जो भी फोटो एंड सिग्नेचर है वो आपको अपलोड करने होंगे। तो आपको यहाँ पर क्लिक है टू पेमेंट पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे आपके सामने पेमेंट वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। जितना पेमेंट आपको पे करना है उसकी डिटेल आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। अब आप श्योर हो तो आपको ओके पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना पेमेंट आपको पे करना है उसकी डिटेल आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको पेमेंट मोड दिए गए हैं, जिस भी मेथड से अपना पेमेंट आप करना चाहते हैं आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं net banking, credit card, debit card का ऑप्शन दिया गया है। जिस भी मेथड से पर पेमेंट आप करना चाहते हैं आप उसे चूज़ करेंगे। चूज़ करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आपको एंटर करना है। उसके बाद अपना ईमेल आईडी और उसके बाद जो भी आपका नेम है वो आपको फिलअप करना है। अदरवाइज आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। उसके बाद आपसे कहा गया है कि आपका जो कार्ड है वो डेबिट कार्ड आपका कौन सा है, आपका डेबिट कार्ड है या फिर आपका रुपये डेबिट कार्ड है, तो आप उस पर सेलेक्ट करेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर जो है प्रोसीड नाम पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड जैसे यहाँ पर आप प्रोसीड नाम पर क्लिक करेंगे, अब आपका जो भी कार्ड होल्डर नेम है वो आपको देना होगा, आपका कार्ड का नंबर आपको देना है और आपका जो भी एक्सपायरी मंथ और ईयर है आपको देना होगा। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी सीवीसी कोड है वो आपको फिलअप करना है और फिलअप करने के बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही यहाँ पर आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका जो भी पेमेंट होगा वो आपका यहाँ पर डिडक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें अपना फोटो एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करना है और आपके जो भी क्वालिफिकेशन डिटेल है आपको फिलअप करनी है। और फिलअप करने के बाद फ्रेंड्स आपका जो भी फाइनल सबमिट है आप उसे करने के बाद जो भी आपका प्रिंट आउट है आप उसे डाउनलोड करके रख सकते हैं। सो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आप जो है bpsc का जो हेडमास्टर का ऑनलाइन फॉर्म है आप उसे फिलअप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने बात की कि दोस्तों किस तरह से आप यहाँ पर bpsc headmaster का जो ऑनलाइन फॉर्म है आप उसे फिलअप कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स I hope कि वीडियो आपको पसंद आया है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।